हेलो दोस्तों, आज इस प्रश्न को हल करेंगे। आपका प्रश्न है, एक घनाभ आठ मीटर लंबा, चार मीटर चौड़ा और दो मीटर ऊंचा है। घनाभ के सभी विकर्णों की लंबाई ज्ञात करना है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए हल दिया है, घनाभ की लंबाई ए का मान आठ मीटर दिया है और चौड़ाई बी का मान चार मीटर दिया है और सी सी अर्थात ऊंचाई का मान दो मीटर दिया है दोस्तों। अब घनाभ के विकर्णों की लंबाई ज्ञात करना है तो घनाभ के विकर्ण की लंबाई का जो सूत्र होता है under root A square plus B square plus C square, जहां ए लंबाई है, बी चौड़ाई है और सी ऊंचाई है दोस्तों। तो ए, बी और सी के मान को क्रमशः इसमें रखा गया है। ए का मान आठ रखा गया है, बी का मान चार रखा गया है और सी का मान दो रखा गया है और इन सभी का वर्ग है। अब देखो आठ का वर्ग चौंसठ होता है प्लस चार का वर्ग सोलह होता है प्लस दो का वर्ग चार होता है दोस्तों। अब उसके बाद इन सभी को जोड़ेंगे तो अंडर रूट चौरासी आ गया और अंडर रूट चौरासी को और सरल करेंगे तो दो अंडर रूट इक्कीस आ जाता है मीटर। यही घनाभ के विकर्ण की लंबाई है दोस्तों, जो कि इस प्रश्न का उत्तर है। धन्यवाद।